हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार Desi Style Chicken Spaghetti की रेसिपी। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। मेक श्योर कि आप वीडियो को पूरा वॉच करो। तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो कि ये चिकन स्पैगेटी मैंने देसी स्टाइल में कैसे बनाई है। तो यहाँ सबसे पहले मैंने एक ले लिया है पैन, जिसमें मैं शामिल कर दूँगी दो से तीन खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और इसमें शामिल कर देंगे बंद गोभी। यहाँ तीन वेजिटेबल्स मैंने ली हैं। सबसे पहले मैं बंद गोभी शामिल करूँगी। इसमें दो कप बंद गोभी ली है मैंने, श्रेडेड कर लिया है इसको और इसको स्टर फ्राई करेंगे। एक से दो मिनट के लिए स्टर फ्राई करेंगे बहुत तेज़ आंच पे। ये करने के बाद अब मैं इसमें वेजिटेबल्स जो शिमला मिर्च है, एक कप मैंने शिमला मिर्च ली है और दो कप गाजर है मेरे पास, ये भी श्रेडेड है, इसको शामिल कर देंगे। आंच जो है वो तेज़ होनी चाहिए। सिर्फ दो से तीन मिनट इसको हम स्टर फ्राई करेंगे। ज़्यादा ओवर आपने कुक इसको नहीं करना, नहीं तो इसकी फ्रेशनेस जो है वो ख़त्म हो जाएगी। अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी एक खाने का चम्मच सिरका, दो खाने के चम्मच सोया सॉस और एक खाने का चम्मच चिली सॉस। ये भी डालकर जो है वो बहुत अच्छे से आपने इसको मिक्स करना है। आंच आपकी बहुत तेज़ होनी चाहिए। और बस इसको एक मिनट मैंने इस तरह से दोबारा से स्टर फ्राई किया है और अब इन वेजिटेबल्स को मैं निकाल लूँगी। ये देख सकते हैं इसकी फ्रेशनेस ऐसे ही रहनी चाहिए, कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए वेजिटेबल्स का। तो यहाँ मैं एक प्लेट में इसको निकाल लेती हूँ और फिर दिखाती हूँ आपको। ये देख सकते हैं, इसको अब अलग से एक साइड पे रख देंगे। और यहाँ अब मैंने ले ली है एक देगची, जिसमें मैंने तकरीबन एक लीटर पानी शामिल किया है। अब इसमें मैं शामिल कर दूँगी एक से दो चाय का चम्मच या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से नमक, ये शामिल कर देंगे। और इसके साथ इसमें मैं शामिल कर दूंगी कुकिंग ऑयल दो खाने के चम्मच। इससे जो है वो स्पैगेटीज़ जो है आपस में चिपकेंगी नहीं। पानी को बॉयल होने देंगे और जैसे ही पानी बॉयल हो जाएगा इसमें स्पैगेटीज़ शामिल कर देंगे। आहिस्ता आहिस्ता से इसको मिक्स करेंगे और जो इंस्ट्रक्शंस दी होती हैं पैकेट में उसके हिसाब से तकरीबन सात से आठ मिनट तक स्पैगेटीज़ को बॉईल करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं स्पैगेटीज़ जो है वो अच्छे से कुक हो चुकी हैं। अब इसका पानी जो है वो स्टेन करेंगे इसको और इसको ठंडे पानी से धो लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं स्पैगेटीज़ जो है वो मैंने अच्छे से वॉश कर ली हैं ठंडे पानी से ताकि इसकी कुकिंग जो है वो स्टॉप हो जाए। उसको अलग से रख देंगे। अब इसमें एक पैन मैंने लिया है, उसी पैन में जिसमें मैंने वेजिटेबल्स जो है वो फ्राई की थी, उसमें मैंने एक से दो खाने का चम्मच कुकिंग ऑयल शामिल किया है और उसमें मैंने डेढ़ खाने का चम्मच शामिल कर दिया है लहसुन। चॉप किया है मैंने लहसुन, आप इसमें पेस्ट भी शामिल कर सकते हो। लहसुन को एक मिनट तक सौते करेंगे जब तक कि इस लहसुन की खुशबू आना शुरू हो जाए। अब इसमें मैंने एक प्याज शामिल कर दी है। प्याज को एक मिनट तक लहसुन के साथ अच्छे से फ्राई करेंगे। आपने ओवर कुक नहीं करना, आंच आपकी तेज़ होनी चाहिए। अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी 250 ग्राम बोनलेस चिकन। मैंने जूलियन कट किया है, आप चाहो तो आप क्यूब्स में अपने मर्ज़ी के हिसाब से कट कर सकते हो। तकरीबन एक से दो मिनट तक मैंने इसको फ्राई किया है प्याज और लहसुन के साथ, या आपने तब तक इसको फ्राई करना है जब तक इसका कलर चेंज हो जाए। अब इसमें मैंने शामिल कर दिया है एक खाने का चम्मच टिक्का मसाला। कोई भी ब्रांड का आप टिक्का मसाला ले सकते हो, वो शामिल कर देंगे। इसके साथ इसमें मैं शामिल कर दूंगी आधा खाने का चम्मच पिसा हुआ ज़ीरा, एक खाने का चम्मच या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से काली मिर्चें, पिसी हुई काली मिर्चें मैंने शामिल की हैं। ये स्पाइसेस जो हैं वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। अब इसमें मैंने दो जो है वो टमाटर शामिल कर दिए हैं। इसके साथ इसमें मैंने शामिल कर दिया है एक चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और चार खाने का चम्मच दही। इससे जो है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी स्पैगेटीज़। आप इस रेसिपी को लाजमी ट्राई कीजिएगा, आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ मिक्स मैंने कर लिया है एक से दो मिनट के लिए। अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी एक खाने का चम्मच सिरका, दो खाने के चम्मच सोया सॉस और दो ही खाने के चम्मच चिली सॉस। ये शामिल करके इसको इतनी देर मैंने कुक करना है कि जब तक कि अब ये चिकन जो है वो अच्छे से गल जाए। तो फ्रेंड्स, आंच जो है वो तेज़ होनी चाहिए और इसको अच्छे से कुक करेंगे। बोनलेस चिकन है, ये जल्दी से गल जाएगा, ज़्यादा टाइम इसको नहीं लगेगा। अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी मटर। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हैं तो शामिल कर दें। ये उबले हुए एक कप मटर मैंने शामिल किए हैं। इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी फ्राई की हुई वेजिटेबल्स। तो यहाँ सारी वेजिटेबल्स जो है वो डालकर अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। आंच जो है वो तेज़ होनी चाहिए।
और सिर्फ इसको मिक्स करना है, कुक नहीं करना बिल्कुल भी कि आप इसको बहुत ज़्यादा दो तीन मिनट तक इसको मिक्स करते रहो। सिर्फ इसको अच्छे से स्पाइसेस के साथ मिक्स करेंगे। और अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी इसके साथ ही स्पगेटीज़ को। स्पैगेटीज़ जो हैं ये भी शामिल कर देंगे। ये देख सकते हैं, ये डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी ज़रा सी भी हेल्पफुल लगे तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। और मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, आपने दो स्पून्स के साथ इस तरह से स्पैगेटीज़ को अच्छे से स्पाइसेस के साथ मिक्स करना है। ये इस तरह से आपस में टूटेंगी नहीं, बल्कि ये स्पाइसेस में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। तो इस तरह से मिक्स करते जाएंगे और अब इसको मैं निकाल लूँगी। मेरी स्पैगेटीज़ जो हैं वो स्पाइसेस के साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। तो यहाँ फाइनली लुक देख सकते हैं आप, स्पैगेटीज़ हमारी तैयार हैं। आई होप आपको ये वीडियो जो है वो बहुत पसंद आएगी। मेक श्योर कि आप इसको जो है वो दो स्पून्स के साथ मिक्स करो, इससे इसकी लेंथ जो है वो बरकरार रहेगी। तो अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।